आज के इस वीडियो में हम कुछ useful और advanced English sentences सीखेंगे, जिनमें एडवांस वोकैबुलरी यूज़ की गई है। तो स्टार्ट करते हैं। हमें फ़ौरन निकलना है, जल्दी निकलना है। जब आप ये कहो ना कि किसी भी जगह से फौरी निकलना है, जल्दी निकलना है, उसी वक्त निकलना है, उसके लिए वर्ड यूज़ होता है जूम ऑफ। जूम ऑफ। हमें फ़ौरन निकलना है, we have to zoom off, we have to zoom off. एक नज़र देख तो लो, टेक अ ग्लैंस। ग्लैंस कहते हैं बस एक नज़र डालना और फिर नज़रें हटा लेना। एक नज़र देख तो लो, टेक अ ग्लैंस। वो मुझ पर नज़र रखता है। किसी भी चीज़ पर नज़र रखने के लिए हम यूज़ करते हैं keep an eye. Keep an eye, किसी चीज़ पर, किसी शख्स पर। अब अगर मैं कहती हूँ वो मुझ पर नज़र रखता है, तो आप कहेंगे he keeps an eye on me. Keep में एस लग जाएगा क्योंकि ही थर्ड पर्सन सिंगुलर है और ये प्रेजेंट सिंपल का टेंस है। He keeps an eye on me, वो मुझ पर नज़र रखता है। दूसरों के लिए मिसाल कायम करो, be an example for others. Be an example means दूसरों के लिए मिसाल बन जाओ, ऐसा काम करो। दूसरों के लिए मिसाल बन जाओ, मिसाल कायम करो, be an example for others. पानी को ऊपर से पियो, मुंह लगाकर ना पियो, यानी बॉटल को मुंह लगा के ना पियो, ऊपर से पियो। तब आप कहोगे just take a waterfall, don't drink it straight. Waterfall, just take a waterfall means ऊपर से पानी पियो, बॉटल को मुंह मत लगाओ। तो आप कहोगे just take a waterfall, don't drink it straight. अपना बोझ किसी पर मत डालो, don't burden others, don't burden others. अपना बोझ किसी पर मत डालो। इसे ऐसे ही रहने दो, just let it be, just let it be, यानी जैसी है उसको वैसे ही रहने दो, इसे चेंज मत करो, just let it be. Fridge बर्फ़ नहीं जमा रही या बर्फ़ नहीं बना रही, तो वो कहोगे the fridge is not making ice, the fridge is not making ice. ये तो बहुत वीरानी जगह है, this is a very desolate place. Desolate means बहुत वीरानी प्लेस जहाँ कोई ना हो। This is a very desolate place, ये तो बहुत वीरानी जगह है। आपने गलत जूते पहन लिए हैं, उल्टा वाला सीधे में पहन लिया है और सीधा वाला उल्टे में पहन लिया है। इसके लिए आप कहोगे you are wearing your shoes wrong, you are wearing your shoes wrong. तुमने तो मेरा दिल तोड़ दिया, you have broken my heart, you have broken my heart. हम कहाँ घूमने जा रहे हैं, where are we hanging out, where are we hanging out. Hanging out means कहीं बाहर जाना, घूमने फिरने जाना, where we are hanging out. मेरी एक जैसी और बहुत ही बोरिंग रूटीन है, I have a monotonous routine. Monotonous कहते हैं एक जैसी होना, जिसमें कोई तब्दीली ना हो, सब कुछ रूटीन पर हो, सेम सेम हो। तो उसके लिए आप कहोगे I have a monotonous routine, मेरी एक जैसी और बहुत ही बोरिंग रूटीन है। यानी हम घूम फिर के वहीं आ गए हैं जहां हमारी बात आगे नहीं बढ़ रही है। यानी बाज़ औक़ात हम कोई टॉपिक पे डिस्कशन करते हैं और बहुत ज़्यादा डिस्कशन के बाद हम फिर उसी पॉइंट पर आ जाते हैं। तब आप कहोगे we are just going around a circle, we are just going around a circle, यानी हम पूरी बात में घूम फिर कर उसी पॉइंट पर आ गए जहाँ से शुरू किया था। We are just going around a circle.
इसे संजीदा ना लो, वो तो ऐसा ही करता है। Don't take him seriously, it's his nature or behaviour. Don't take him seriously, it's his nature or behaviour. इससे नज़र हट ही नहीं रही। I can't take my eyes off it. I can't take my eyes off it. इससे नज़र ही नहीं हट रही। एक तीर से दो शिकार। Hit two birds with one stone. Hit two birds with one stone. ज़रा सी आवाज़ ऊंची करना। Turn up the volume a bit. Turn up the volume a bit. थोड़ी सी आवाज़ ऊंची करना। Turn up the volume a bit. क्या तुम्हें आइसक्रीम पसंद है? Do you like ice cream? Do you like ice cream? कौन नहीं पसंद करता? Who doesn't. जब आप किसी से कोई पूछते हो कि तुम्हें बाहर जाना पसंद है या तुम्हें खाना पसंद है या तुम्हें आइसक्रीम पसंद है, तो सिंपल आप कहोगे do you like ice cream, do you like to go out. फिर आगे से अगर बंदा कहता है कि कौन पसंद नहीं करता, तो आप कहोगे who doesn't. कौन बाहर जाना नहीं चाहता? Who doesn't. तो आगे से अगर ये जवाब आए तो आप कहोगे who doesn't. मैं ग्रॉसरी करने बाहर जा रहा हूँ। I am stepping out for grocery. Step out कहते हैं कि आप किसी काम से बाहर निकलो थोड़ी देर के लिए और फिर वापस आ जाओ। तो यहाँ पे क्योंकि कंटिन्यूअस है तो हम कहेंगे I am stepping out for grocery. मैं ग्रॉसरी करने के लिए बाहर जा रहा हूँ। तो ये कुछ सेंटेंसेस हैं एडवांस वोकैबुलरी के साथ और ये हम रोज़ाना अपनी कॉन्वर्जेशन में यूज़ करते हैं। तो आज से इन सेंटेंसेस को English में बोलिए। Keep staying with us. Thanks for watching.